नमस्कार, NEWS TIMES के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला अब शुरू करते हैं। शनिवार के शाम से शुरू हुई 38 घंटे के संपूर्ण लॉकडाउन का असर पश्चिमी सिंहभूम जिले में भी दिखाई दिया। रविवार को दुकानों के नहीं खुलने से बाजार में सन्नाटा पसरा रहा और सड़कें सूनी रहीं। जो इक्का दुक्का लोग आते जाते नजर आए, उन्हें रोककर पुलिस की टीम पूछताछ करती नजर आई। संपूर्ण लॉकडाउन को लेकर शनिवार को ही जिला प्रशासन और पुलिस की टीम ने जिले के तीनों अनुमंडल में लोगों को सूचित कर दिया था। लॉकडाउन का अनुपालन कराने के लिए पुलिस की ओर से मुख्य सड़कों और चौक चौराहों पर बैरिकेडिंग लगाकर जाँच की जा रही है। प्रशासनिक पदाधिकारी और पुलिस के पदाधिकारी स्वयं निगरानी कर रहे हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाईबासा, जगन्नाथपुर और चक्रधरपुर तीनों अनुमंडल में लॉकडाउन प्रभावी दिखा। शनिवार से शुरू हुए मानसून की बारिश के कारण लॉकडाउन और प्रभावी दिखाई दे रहा है। बारिश के कारण लोग घरों में कैद हो गए हैं। वैसे तो सोमवार की सुबह तक बिना किसी वजह के घूमने की अनुमति नहीं है, लेकिन बारिश ने प्रशासन और पुलिस का काम और आसान कर दिया है। चाईबासा शहर की सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है, दुकानें बंद हैं, इक्का दुक्का लोग ही आते जाते नजर आ रहे हैं। सड़कों पर जो गाड़ियाँ आती जाती दिखाई दे रही हैं, उनसे पुलिस द्वारा कड़ाई से पूछताछ की जा रही है। संतोषजनक स्थिति होने पर ही आगे जाने दिया जा रहा है। चाईबासा के अनुमंडल पदाधिकारी शशिंद्र कुमार बड़ाइक ने कहा कि लॉकडाउन का अनुपालन कराने के लिए पर्याप्त संख्या में मजिस्ट्रेट और पुलिस बल को तैनात किया गया है। आम जनता का सहयोग मिल रहा है। जो लोग बिना वजह बाहर निकल रहे हैं, उन्हें रोककर पूछताछ की जा रही है और चेतावनी भी दी जा रही है। लोगों से अपील किया जा रहा है कि लॉकडाउन का अनुपालन करें ताकि कोरोना की चेन को तोड़ा जा सके।
जो इस बार का स्वास्थ्य सप्ताह के अंतर्गत जो सरकार के द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं कि शनिवार शाम से लेके सोमवार सुबह तक जो संपूर्ण लॉकडाउन की स्थिति बनी रखना है। इसका हम लोगों के चाईबासा में भी अभी तक स्थिति अच्छी है। सभी लोग कोरोना के संक्रमण को तोड़ने के लिए सहयोग दे रहे हैं और हम लोगों के द्वारा भी जगह जगह पे भी पुलिस फोर्स लगी हुई है और हम लोग लोगों को भी चेतावनी भी दे रहे हैं कि भाई एक दिन अगर सरकार के द्वारा ये लॉकडाउन की घोषणा की गई तो इसका अक्षरशः पालन करें ताकि कोरोना के इस चैन को तोड़ने में आप भी अपना सहयोग दें। और अभी चाईबासा में आज हम लोग देख रहे हैं कि सुबह से अभी भी लोगों के मूवमेंट बहुत ही कम है। मूवमेंट भी है तो ऐसे लोगों की है जो कि या तो दवा या तो हॉस्पिटल की ओर आ जा रहे हैं। तो इसके लिए मैं लोगों को कोरोना संक्रमण के चैन को तोड़ने में हमारी मदद कर रहे हैं। वो खुद स्वस्थ रहें और पूरे अपने परिवार को स्वस्थ रखें। और इस तरह के जो जितने भी अगर जो बंदिशें हैं ये उनके लिए है ताकि कोरोना से हम लोग सबको बचा पाएँ।
38 घंटे के संपूर्ण लॉकडाउन का असर जिले के जगन्नाथपुर अनुमंडल क्षेत्र में भी देखने को मिला। जगन्नाथपुर सहित आसपास के क्षेत्रों में बाजार बंद रहे और सड़कें सूनी रहीं। लॉकडाउन का पालन कराने के लिए जगन्नाथपुर पुलिस की टीम सड़क पर नजर आई। आने जाने वाले लोगों से घर से बाहर निकलने का कारण पूछने के साथ चेतावनी देकर छोड़ दिया गया। भारी वाहनों के परिचालन की भी पुलिस द्वारा जाँच किया जा रहा था। कुल मिलाकर क्षेत्र में रविवार को लॉकडाउन प्रभावी दिखाई दिया। जिला प्रशासन और अंजुमन इस्लामिया के संयुक्त तत्वावधान में बाजार स्थित उर्दू लाइब्रेरी सभागार में टीकाकरण शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का उद्घाटन चाईबासा के विधायक दीपक बिरुआ, उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी और एडीसी एजाज अनवर ने संयुक्त रूप से फीता काट कर किया। मौके पर विधायक दीपक बिरुआ ने कहा कि कोरोना से बचाव का एक ही उपाय है टीकाकरण। उन्होंने सभी लोगों से टीकाकरण कराते हुए अपना और अपनों की जिंदगी बचाने का आह्वान किया। शिविर में डॉक्टर जगन्नाथ हेम्ब्रम के नेतृत्व में स्वास्थ्य विभाग की टीम ने रजिस्ट्रेशन के साथ टीकाकरण किया। शिविर को सफल बनाने में अंजुमन इस्लामिया चाईबासा के अध्यक्ष खलीलुर रहमान, उपाध्यक्ष अख्तर रुमानी, सचिव फयाज खान, सह सचिव इकबाल अहमद, कोषाध्यक्ष मोहम्मद वसी आदि की अहम भूमिका रही। ग्रामीण क्षेत्रों में वैक्सीनेशन को लेकर लोगों में व्याप्त संशय को दूर करने के लिए कोशिशें तेज हो गई हैं। जिला प्रशासन की ओर से शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित किया गया है। पंचायत स्तर पर तैयार किए गए मास्टर ट्रेनर घर घर जाकर लोगों को टीकाकरण के फायदे के बारे में बता रहे हैं। कोरोना महामारी से बचाव के लिए मास्क लगाने और सामाजिक दूरी का पालन करते हुए हाथ को साबुन सैनिटाइजर से साफ करते रहने के बारे में भी जानकारी दी जा रही है। मास्टर ट्रेनर लोगों को यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कोरोना महामारी से बचने के लिए कोविड 19 का टीका लगवाना बहुत ज़रूरी है, तभी इस महामारी से लोगों की जान बचाई जा सकती है।
मौजूदा समय में कोविड महामारी ने सभी को प्रभावित किया है। ऐसे समय में ग्रामीण क्षेत्र में चल रहे कोविड टीकाकरण अभियान में भ्रम, भय एवं समाधान को लेकर राष्ट्रीय स्तर वेबिनार का आयोजन आदिवासी हो समाज युवा महासभा केंद्रीय कमेटी की ओर से किया गया।
मीटिंग से पहले विभिन्न राज्यों के सभी प्रतिनिधियों ने कोरोना से मरने वालों की आत्मा की शांति के लिए दो मिनट का मौन रखा। इस बैठक को स्पष्ट उद्देश्य के साथ आयोजित किया गया ताकि महामारी टीकाकरण के बारे में जनजातीय समाज में भी नए बदलाव, वर्तमान प्रक्रिया और प्रोटोकॉल इत्यादि विभिन्न मिथकों के साथ समझ सकें। चिकित्सा क्षेत्र के विशेषज्ञ डॉक्टर जगन्नाथ हेम्ब्रोम ने टीकाकरण के सभी सावधानियाँ और सुरक्षा के उपायों के बारे में विस्तार से जानकारी दी। सामूहिक रूप से ग्रामीण क्षेत्र में फैले भ्रांतियों को दूर कर आदिवासी समाज के हर वर्ग की महिला, पुरुष एवं युवाओं को टीकाकरण सुनिश्चित हो, इस पर प्रयास करने की विशेष जानकारियाँ दी।
अभी के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक NEWS TIMES की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।